सो हेलो एंड welcome दोस्तों, Technical Salman चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो फाइनली दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme के C65 5G phone में app lock setting के बारे में। फाइनली दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं app lock setting को कैसे आप लोग कर सकते हो एंड इसी के साथ में आप लोग किसी भी ऐप को लॉक लगाकर रख सकते हो। यहां पर आप लोग fingerprint लॉक लगा पाओगे इस वीडियो को देखने के बाद। तो फाइनली दोस्तों इसी के बारे में हम बात करेंगे। तो फाइनली दोस्तों वीडियो को एंड तक देखेगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कर लेना एंड इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से ये कि आप लोग फॉलो कर लेना। तो चलते हैं स्क्रीन पर और आप लोग को चलकर बता देते हैं।
Welcome to my YouTube channel Technical Salman.
तो फाइनली दोस्तों साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिलेगा। तो फाइनली दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme के C65 5G phone में app lock setting के बारे में। अब दोस्तों अपने फोन में fingerprint app lock आप लोग लगा सकते हो इस वीडियो को देखने के बाद। फाइनली आपको क्या करना है, सेटिंग के अंदर आना है, जो कि आप लोग आप लोग को यहाँ पर एग्जाम्पल दिखाता हूं। मेरे पास एल्बम एप्लीकेशन है, यहाँ पर हमारे फोन में एक पासवर्ड लगा हुआ है। अब इसे हम fingerprint से अनलॉक कर सकते हैं। अगर आपके फोन में साइड माउंटिंग fingerprint है तो आप लोग साइड वाले से भी इनेबल कर सकते हो। अब यहाँ पर क्या है कि मेरे पास यहाँ पर पासवर्ड मांगा तो मैं यहाँ पर पासवर्ड को इंटर करूंगा, यहाँ पर fingerprint अनलॉक हो चुका है। अब दोस्तों इस तरीके का हमारा एल्बम एप्लीकेशन लॉक था एंड इस तरीके से आप लोग Realme के C65 5G phone में आप लोग किसी भी ऐप को लॉक लगा सकते हो इन डिस्प्ले fingerprint लॉक का। अगर आपके फोन में साइड लॉक साइड fingerprint है तो यहाँ पर आप लोग साइड वाले से भी इनेबल कर पाओगे एंड ऑन कर पाओगे। तो यहाँ पर क्या करना है, सेटिंग के अंदर आपको आ जाना है। अब सेटिंग के अंदर आने के बाद दोस्तों नीचे आपको स्क्रॉल करके आना है। नीचे आपके फोन में मिल जाता है ऑप्शन सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी का ऑप्शन। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे एंड यहाँ पर आपको मिल जाते हैं कुछ इस तरीके का इंटरफेस। नीचे आपको स्क्रॉल करके आ जाना है। अब नीचे आओगे तो यहाँ पर आपके फोन में एक ऑप्शन मिल जाता है ऐप लॉक का। ऐप लॉक वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। अब जैसे ही क्लिक करते हो आपके फोन में इस पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड को एंटर कर लेना है। एंटर करने के बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस मिल जाता है। अब मैंने एल्बम को तो पहले से पासवर्ड लगा रखा था, यहाँ पर और भी ऐप को लॉक लगाकर आपको दिखा देता हूं। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर जो कि एग्जाम्पल के लिए आप लोग को दिखाऊंगा, जो कि आप लोग को समझ में आ जाए, आप भी अपने फोन में ट्राई कर पाओगे। आपको जो एप्लीकेशन लगाना आप अपने हिसाब से लगा सकते हो। मैंने यहाँ पर फेसबुक को लगा लिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर कंटेंट को लगा लिया। अब दोस्तों यहाँ पर कॉन्टेक्ट को भी हम लगा लेते हैं। यहाँ पर हमारे फोन में इंस्टाग्राम ऐप मिल जाता है, जो कि एग्जाम्पल के लिए मैंने तीन ऐप को लॉक लगा लिया। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। सो कि तीन ऐप को लगाने के बाद हम यहाँ पर करते हैं बैक। अब बैक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, सेटिंग के अंदर आने के बाद एंड सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी पे जाने के बाद उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डिवाइस अनलॉक पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको fingerprint का ऑप्शन दिख रहा होगा, fingerprint पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद fingerprint वाले ऑप्शन पे क्लिक करके एंड यहाँ पर आपके फोन में एक पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड को आपको इंटर कर लेना है। जैसे इंटर करोगे आपके फोन में इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर लिखा गया ऐप लॉक, इस वाले ऑप्शन को आपको फोन में ऑफ होगा, ऑन करके एंड पासवर्ड को इंटर कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोग fingerprint आपके ऐप लॉक पे ऐड हो जाएगा।
अब दोस्तों यहाँ पर आपको इसी तरीके से फेस लॉक का ऑप्शन मिलेगा, फेस लॉक वाले पे ऑप्शन पे जाना है एंड पासवर्ड को एंटर करना है और इसी तरीके से उसे भी आपको इनेबल कर लेना है। करने के बाद दोस्तों मैंने यहाँ पर आपको चलकर दिखाता हूँ फेसबुक को ओपन करके। पहला नंबर दोस्तों मैंने यहाँ पर इंस्टाग्राम को यहाँ पर ओपन कर लेवा हूँ। यहाँ पर हमारे फोन में फिंगरप्रिंट लॉक ऑप्शन मिला है, यहाँ पर आप लोग को फेस लॉक का भी ऑप्शन मिला है, फेस लॉक से ये इनेबल हो जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर मेरे फेस लॉक से अनलॉक हो चुका है। अदरवाइज दोस्तों यहाँ पर हम दिखाते हैं आप लोगों को फेसबुक ऐप। अब दोस्तों यहाँ पर फेसबुक ऐप कहाँ पर हमारा है, तो फेसबुक ऐप पे मेरा पासवर्ड लगा हुआ है। यहाँ पर मैं इसे फिंगरप्रिंट से लॉक करता हूँ तो देख सकते हो फिंगरप्रिंट से लॉक हो जाता है। इस तरीके से आप लोग किसी भी ऐप पे लॉक लगा सकते हो। यहाँ पर Realme के C65 5G फोन में फाइनली दोस्तों आप लोग को इंपॉर्टेंट सेटिंग बताता हूं जो कि जेन्युइन तरीका है एंड अपने फोन में ऐप लॉक लगा कर रख सकते हो एंड अपने दोस्तों से छिपा सकते हो। आपका कुछ भी इंपॉर्टेंट चीज है तो आप लोग उसे लॉक लगा कर रखोगे तो आपका कोई भी बंदा देख नहीं पाएगा। तो यहाँ पर आप लोग इसे जाकर ट्राई कर सकते हो अपने फोन में एंड ऐप लॉक लगा सकते हो। Realme के C65 5G फोन में आप लोग जाकर ट्राई कर सकते हो, किसी भी ऐप को स्क्रीन लॉक पासवर्ड लगा सकते हो। तो फाइनली आप लोग को समझ में आएगा। तो फाइनली दोस्तों अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के एंड प्रेस कर लेना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाबा दोस्तों।